आपको आपको वोट देने का अधिकार नहीं है, आपका नाम यहाँ पे नहीं है। जो झारखण्ड राज्य की सरकार है ये मतदाताओं मतदाताओं को मत देने से वंचित कर रही है। इसके पीछे निश्चित रूप से कोई ना कोई बड़ी साजिश है, कोई ना कोई बड़ा षड्यंत्र है, जिससे कि मतदाताओं को मत देने के अधिकार से रोका जा रहा है। अभी सोनारी में इतना भयंकर स्थिति है, एक जगह स्कूल में अभी हम लोग गए डी ए वी स्कूल में, वहाँ पे सौ डेढ़ सौ महिलाएं इकट्ठा हो गई कि हम लोग को वोट देने से वंचित किया जा रहा है। आखिर किस किस किसके साजिश की तरफ वंचित किया जा रहा है, क्यों नहीं हमें वोट दिया जा रहा है?
हमारा जितना वोटर है मायूस होके चले गए, दिन भर छुट्टी किए, काम काज छोड़ के आए, लाइन में लगे, वोट नहीं दे पाए, मायूसी है सब में।
हम लोग का नाम हट गया है, हम लोग को पता भी नहीं था हम लोग का नाम हटा हुआ है।
हम लोग को तो पता ही नहीं था, अभी आए वोट देने के लिए तो यहाँ पर बोलता है नाम नहीं है।
नमस्कार, सोशल संवाद में सभी का स्वागत है। मैं मंजीत इस वक्त जमशेदपुर लोकसभा की खबरें से जुड़ रहे हैं। जिस तरह से देख रहे हैं, जमशेदपुर समेत रांची, धनबाद और गिरिडीह चार जगहों पर मतदान सुबह से लगातार जारी है। हालांकि अब तक जो समय बचे हैं वो लगभग डेढ़ घंटा समय बचे हुए हैं और मतदाताओं की लगातार जो क्रमबद्ध सूची है वो लगातार जारी है। हालांकि जमकर मतदान लोग कर रहे हैं, उत्साह के साथ कर रहे हैं। और हमारे साथ इस वक्त हम इस वक्त सोनारी में मौजूद हैं जमशेदपुर के अंतर्गत, और सोनारी के जो मत अलग अलग क्षेत्रों में मैंने जायजा लिया और अलग विधानसभा भी मैंने जायजा लिया। जिस तरह से हालांकि कई लोग मतदान जो कर रहे हैं वो बहुत उत्साह और उमंग के साथ कर रहे हैं और फर्स्ट टाइम जो मतदान कर रहे हैं वो उन लोगों का काफ़ी उत्साह है। हालांकि इस वक्त हमारे साथ जो हैं वरिष्ठ भाजपा नेता नीरज सिंह हैं, उनसे हम राय जानते हैं कि किस तरह से मतदान का माहौल है, क्या उनकी प्रतिक्रिया है, क्या उनकी राय है मतदान को लेकर। सबसे बातचीत के लिए स्वागत है।
धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये भारत के इतिहास में ये बहुत बड़ा चुनाव जो दो हज़ार चौबीस का हो रहा है, ये एक इतिहास रचने जा रही है। लेकिन इसके साथ साथ जो वोटरों में जो समस्याएं देखी जा रही है, एक तो पहले की सबसे पहले उत्साह बहुत है लोगों में, इतनी उत्साह है कि सुबह छः बजे से पाँच बजे से लोग लाइन लग गए। तो आप समझ सकते हैं कि पाँच बजे से लाइन लग के लोग वोटर लोग इंतज़ार कर रहे हैं और वोट देने का अपना नंबर बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन एक ऐसी समस्या जो कि पूरे लोकसभा में उभर कर उमड़ कर सामने आई है, जो कि लगता है किसी साजिश के तहत, किसी षड्यंत्र के तरह तहत ये किया गया है या हो रहा है ये, कि हर एक बूथ पे लगभग पचास से पचहत्तर या सौ लोगों की संख्या में लोगों का नाम, ऐसा नाम काट दिया गया जो लोग वहाँ पे बरसों बरसों से वो लोग वहाँ पे अपना वोट देते हुए आ रहे थे, लेकिन उनका नाम काट दिया गया है।
ठंडा में ठंडा में ठंडा में
अब वो जब पता करते हैं, हमारे कार्यकर्ता भी कोशिश कर रहे हैं उनका पता करने का, लेकिन कहीं दिख ही नहीं रहा है, पोर्टल में भी नहीं दिख रहा, डिलीट दिख रहा है। इसका मतलब क्या है? एक तरफ सरकार बोलती है कि आप मतदान कर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, और दूसरी तरफ हमारी जो झारखण्ड राज्य की सरकार है ये मतदाताओं मतदाताओं को मत देने से वंचित कर रही है।
मतदान का बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले।
इसके पीछे निश्चित रूप से कोई ना कोई बड़ी साजिश है, कोई ना कोई बड़ा षड्यंत्र है, जिससे कि मतदाताओं को मत देने के अधिकार से रोका जा रहा है। इस इसके लिए कौन जिम्मेवार है और किसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए? मैं प्रशासन से आग्रह करता हूँ कि जो जिम्मेवार व्यक्ति है उसके ऊपर जरूर निश्चित रूप से उसके ऊपर में कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए, ताकि आने वाले चुनाव में इस तरह से लोकतंत्र की हत्या ना हो।
क्या लगता है कि ऐसे एक सेंटर हैं जिनका मतदान मत, जो मतदान कर्मी है उनका मतदान वहां पे नहीं हो रहा है, या फिर ऐसे कई क्षेत्र के जो?
नहीं, ये ये पूरे क्षेत्र में हो रहा है। मैं तो सुबह से घूम रहा हूँ, उलीडीह, मानगो, कदमा, सोनारी। अभी सोनारी में इतना भयंकर स्थिति है, एक जगह स्कूल में अभी हम लोग गए डी ए वी स्कूल में, वहाँ पे सौ डेढ़ सौ महिलाएं इकट्ठा हो गई कि हम लोग को वोट देने से वंचित किया जा रहा है। आखिर किस किस किसके साजिश की तरफ वंचित किया जा रहा है, क्यों नहीं हमें वोट दिया जा रहा है? और कम कमो बेश सब बूथों पे ऐसी ही स्थिति है। तो ये इसका रीज़न क्या है, सरकार को भी जानना चाहिए, यहाँ के प्रशासन को भी जानना चाहिए कि क्यों इतनी बड़ी चूक हुई, क्यों इतनी बड़ी गलती हुई और इसका जिम्मेवार कौन है कि लोकतंत्र में किसी को वोट देने से आप वंचित कर रहे हैं। ये बहुत ही बड़ा साजिश है।
तो आप देख रहे थे किस तरह से हालांकि जो भाजपा नेता नीरज सिंह हैं इनके द्वारा किस तरह से जायजा ले रहे थे शहर का कि हाँ क्या बूथ की स्थिति है लगातार, और जिला प्रशासन निर्वाचन विभाग के द्वारा भी जायजा लिया जा रहा है। हालांकि बूथ बता दें एक तरफ उत्साह का माहौल है, जिस तरह से बता दें कि कई लगातार ऐसे जो मतदान कर्मी हैं वो बूथों पर लंबी कतारबद्ध, एक तरफ देख रहे हैं कि चौवालीस पैंतालीस डिग्री तापमान के बावजूद भी मतदाताओं में उतनी उत्साह है, और एक तरफ कहीं कुछ लोग कुछ ऐसे बूथ हैं जो कि मतदाता नाराज़ हैं और वो किस तरह से मायूस हैं, क्योंकि उन्हें लगातार लगभग पाँच से छः घंटा वो खड़े हैं बूथ पर, लेकिन उनको वोट देने से इनकार कर दिया गया है। हालांकि उनका कहना है कि वोट पिछले जितने भी चुनाव थे वोट इसी सेंटर पर दिया गया था, और इसके बाद का जो है इस बार का जो चुनाव है इसमें वोट वोटर लिस्ट से नाम कट गया है। हालांकि इसके विषय में जो भाजपा नेता नीरज सिंह है पूरे तरह से बताया, इसका क्या लगता है क्या निदान हो सकता है?
देखिए, इसका निदान अब तो हम लोग अब तो वोट देने से वंचित हो गए, अब इसका निदान क्या निकालेगी सरकार?
अब तो वो वोट देने से वंचित हो गए क्योंकि अब वोट नहीं दे सकते हैं, समय खत्म।
अब अभी से भी उनसे आग्रह है कि अगला चुनाव आने से पहले सभी लोगों का सूचीबद्ध, सभी का अपना जो उनका बूथ है जहाँ पर उनका नाम होना चाहिए उसको फिर से एक बार रिव्यू करके उनका नाम को डलवाने का पूरी कोशिश करनी चाहिए सरकार को। इस तरह से लोकतंत्र की हत्या नहीं होनी चाहिए इस देश में, जहाँ पे कि आप देख रहे हैं कि आ, कितने लोगों में उत्साह है सुबह से शाम। अभी आपने ठीक बोला कि पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर में भी लोगों ने लाइन लगा के रखा है, तो ये निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा उत्साह है लोगों में वोट देने का। लेकिन लोग जो वंचित हो जा रहे हैं उन उनके ऊपर क्या गुजरती होगी कि लाइन लगाने के बाद जब उनकी बारी आती है तो उनको बोला जाता है कि आपको आपको वोट देने का अधिकार नहीं है, आपका नाम यहाँ पे नहीं है। तो आखिर उनका नाम किसने काटा, और अगर काटा कहीं दूसरे जगह चेंज किया तो वो इन्फॉर्मेशन कौन देगा? वो भी बताना चाहिए था कि आपका नाम यहाँ से कट के उस बूथ में चला गया। लेकिन ऐसी कोई व्यवस्था सरकार की तरफ से नहीं की गई, ना कोई जानकारी दी गई। इसमें लगता है कि कोई बड़ी सी बड़ी साजिश की बू आ रही है।
क्या लगता है इस मतदान से कितना फर्क पड़ेगा, क्योंकि एक एक मतदान, एक एक बहुमूल्य मतदान जो है वो काफ़ी योगदान और एक मतदान प्रत्याशी का भविष्य का फैसला करता है।
देखिए, निश्चित रूप से एक मतदान का भी इम्पोर्टेंस उतना ही है जितने कि आप जितना भी वोट डाल लें, लेकिन एक मत, मत, मतदान का भी उतना ही इम्पोर्टेंस है। एक वोट से भी जीत हार होती है, तो आप समझ सकते समझ सकते हैं कि एक वोट की कीमत, एक वोट की इम्पोर्टेंस कितनी है।
तो आप जो मतदाता अभी तक बचे हुए हैं, लगभग डेढ़ घंटा बचे हैं, उन मतदाताओं से क्या आपकी अपील है, क्योंकि शुरू से ही वोट के प्रति जो जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है उसको?
जो लोग अभी वोट नहीं दे पा रहे दे पाए हैं, लाइन में लगे हुए हैं, निश्चित रूप से वो लोग अपना वोट कास्ट करेंगे ही। लेकिन फिर से सवाल उठती है कि इस लोकतंत्र में मत देने से मत देने के अधिकार से वंचित क्यों किया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इसके ऊपर मैं आपके प्रेस के माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से मैं पूछना चाहता हूं कि आखिर इतनी बड़ी साजिश क्यों की गई कि हमारे कुछ भाई बंधुओं को वोट देने के अधिकार से रोका गया।
सर, कितने लोग हैं जो कि वोट देने से वंचित रह चुके हैं, इस सोनारी नहीं बल्कि बात करते हैं कई अलग अलग क्षेत्रों में, जैसा कि जानकारी मिल रहा है?
हर हर बूथ पर डेढ़ सौ दो सौ ऐसा करके सब बूथ में कैंसिल किया गया। सोनारी में अंठावन बूथ में हम देखें, सब में है त्रुटि, हर बूथ पर।
क्या क्या लगता है ये मतदाता जो वंचित रह गए वोट देने से, इससे क्या फ़र्क पड़ सकता है? क्योंकि आपने देखा होगा सभी का नारा है पहले मतदान फिर जलपान, उसके बावजूद भी ये स्थिति।
हाँ, इससे इससे बहुत फर्क पड़ेगा। हमारा जितना वोटर है मायूस होके चले गए, दिन भर छुट्टी किए, काम काज छोड़ के आए, लाइन में लगे, वोट नहीं दे पाए, मायूसी है सब में। सभी को मांग है कि नाम जोड़ा जाए।
ये देखिए, देखिए हमारे पास वो देखिए सामने में आए हुआ है दो जो, उनका यही वोट देते थे बराबर।
बताइए सर।
अभी उनका बोलता है कि आपका नाम कट गया। वो देखिए आ रहे सामने में आ रहे हैं, ये देखिए आ रहे सामने में, आप उसको क्वेश्चन कर सकते हैं।
हर बूथ पर है।
जी जी दीदी, क्या आपने वोट दिया?
जहाँ नहीं, क्योंकि हम लोग का नाम हट गया है, हम लोग को पता भी नहीं था हम लोग का नाम हटा हुआ है।
क्यों, क्या कारण है? इससे पहले आप वोट कहाँ देते थे?
यहीं पर
यहीं देते थे।
यहीं देते थे।
देते थे
हाँ
एक, आप यहाँ पर लगातार वोट दे रहे हैं और
हमेशा, हम लोग यहीं पर देते।
हाँ।
उसके बावजूद इस बार नाम क्यों नहीं है वोटर लिस्ट में?
नहीं, अब उन लोग जाने, हम लोग को तो पता नहीं था।
आप बी एल ओ से मिले थे?
हम नहीं, कभी हम लोग से नहीं, वो लोग मिला नहीं हम लोग।
बी एल ओ बी एल ओ से आपने संपर्क किया था?
नहीं।
नहीं, पता नहीं था कि हम लोग का नाम हटा है, हम लोग को तो पता ही नहीं था।
अच्छा,
अभी आए वोट देने के लिए तो ओ, यहाँ पर बोलता है नाम नहीं है।
क्या लगता है यह वोट से क्या आपका फ़र्क, आप एक एक मत कितना बहुमूल्य है?
नहीं, बहुत बहुमूल्य है, हम लोग तो इसीलिए देने आए हैं, लेकिन वोट ही नहीं हो रहा है।
एकदम बहुत फ़र्क है, बहुत बुरा लग रहा है, बहुत खराब लग रहा है।